राजेश सर क्लासेस में आपका स्वागत है। इस वीडियो में मैं भारत में यूरोपीय कंपनियों का आगमन पर चर्चा करूंगा, क्योंकि किसी भी कॉम्पिटिटिव exams में इस टॉपिक से अनेक प्रश्न पूछे जाते हैं। तो इस वीडियो में मैं सभी प्रश्नों का जवाब, उत्तर देने का प्रयास करूंगा। तो देखिए, रोमन साम्राज्य की नई राजधानी के रूप में ख्याति प्राप्त कुस्तुनतुनिया पर तुर्कों, ऑटोमन तुर्क द्वारा अधिकार कर लेने के बाद यूरोपीय व्यापारियों का पूर्वी देशों, एशिया के साथ स्थल मार्ग बंद हो गए। इससे यूरोपवासियों को बड़ा धक्का लगा और इस कारण यूरोप में पुनर्जागरण का एक आंदोलन शुरू हुआ। जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में एक नवीन चेतना जागृत हुई। कला, साहित्य और विज्ञान के क्षेत्र में नए-नए अनुसंधान हुए। धर्मवाद के स्थान पर मानववाद स्थापित किया गया। रोमन साम्राज्य की नई राजधानी के रूप में ख्याति प्राप्त कुस्तुनतुनिया, जिसका आधुनिक नाम इस समय इस्तांबुल है, जो तुर्की देश में पड़ता है, तुर्कों उस्मानी साम्राज्य का अधिकार हुआ। कर लेने के बाद यूरोपीय व्यापारियों को पूर्वी देशों के साथ, खासकर भारत के साथ, स्थल मार्ग से व्यापार बंद हो गया। और कुस्तुनतुनिया जो था 1600 साल तक रोमन साम्राज्य की राजधानी रही। इस कारण यूरोपवासियों को एक धक्का लगा और इस कारण एक पुनर्जागरण काल शुरू हुआ। जो लोग धर्म पर ही पर विश्वास ज़्यादा करते थे उससे बाहर निकले। कला, साहित्य और विज्ञान के क्षेत्र में नए-नए अनुसंधान हुए और धर्मवाद के स्थान पर मानववाद स्थापित किया गया। उन्हें यह भी पता चला कि पृथ्वी गोल है, कुतुबनुमा कंपास की खोज हो गई थी। अतः पूर्वी देशों के साथ व्यापार करने के लिए उत्सुक व्यापारी वर्ग नए समुद्री मार्ग की खोज में निकल पड़े। नए-नए आविष्कार हो रहे थे और ये भी पता चला था कि पृथ्वी गोल है और कुतुबनुमा कैंपस की कंपास की खोज हो गई थी। अतः पूर्वी देशों के साथ व्यापार करने के उत्सुक व्यापारी वर्ग नए समुद्री मार्ग की खोज में निकल पड़े। इसी क्रम में कोलंबस स्पेन की महारानी, स्पेन की महारानी की आर्थिक मदद से भारत के लिए समुद्री मार्ग की खोज में निकला, किंतु संयोगवश उसने चौदह सौ बानवे में अमेरिका की खोज कर डाली।
कोलंबस एक साहसी नाविक था। स्पेन की महारानी के आर्थिक मदद से भारत के लिए समुद्री मार्ग की खोज में निकला, लेकिन वह भारत न पहुंच करके एक नए द्वीप, महाद्वीप अमेरिका को खोज निकाला। अब इस बात को हम नक्शे के नक्शे के द्वारा भी आप लोगों को समझाते हैं। तो देखिए तो देखिए ये है Bharat, Myanmar, Thailand, Cambodia, Malaysia, Indonesia, जो जावा सुमात्रा पुराना नाम है, श्रीलंका है, ये अरब सागर है, ये हिंद महासागर है, इधर चाइना है, पाकिस्तान, ईरान, फारस इसी को कहते थे, रूस, यहाँ काला सागर, तुर्की, ये अरब के देश हैं। और ये अफ्रीका महाद्वीप है, ये लाल सागर, भूमध्य सागर, स्पे यूरोप के देश Spain, Portugal, France, Britain, Holland जिसे नीदरलैंड कहते हैं, डचवासी, स्वीडन, जर्मनी, ये सब है। अब हुआ क्या, इस अरब सागर, लाल सागर पर अरब देशों का आधिपत्य था। ये जो व्यापार होता था इस पर अरब देशों का आधिपत्य था। और यहाँ जब तुर्की ने कुस्तुनतुनिया पर आक्रमण कर लिया, कर दिया और उस, उसको अपने अधिकार में ले लिया, तो ये जो एक स्थल मार्ग था, यहाँ से होकर फिर लाल सागर या फारस की खाड़ी होते हुए लोग यहाँ आते थे, तो इसको भी बंद कर दिया गया। तो इस कारण यूरोप के जो देश थे, नए नए आविष्कार भी हो रहे थे, इस कारण उन्होंने छोटे छोटे जहाजी बेड़े बना करके साहसी नाविक और सेना के साथ छोटी छोटी टुकड़ियों में अपना नए समुद्री मार्ग खोज में निकले। इसी क्रम में कोलंबस निकला तो ये पहुंच गया कहाँ, अटलांटिक महासागर पार करके ये पहुंच गया अमेरिका में। और वास्को डी गामा इस रास्ते से होते हुए, इस रास्ते से होते हुए ये पहुंचा यहाँ कालीकट, केरल में जो पड़ता है। और यहाँ का हिंदू शासक से उसने परमिट लिया और मसालों का व्यापार शुरू किया। तो इस प्रकार एक यूरोप और पूर्वी एशिया भारत के बीच में एक नए समुद्री मार्ग खोज हुई। पहले ये सीधे यहाँ से जहाज़ से आते थे और यहाँ से सामान लेते थे और फिर चले जाते थे, अपने यहाँ से सामान लेकर यहाँ बेचते थे, कहीं ज़मीन पर उतारना नहीं पड़ता था। अब जब यहाँ से चलते थे तो यहाँ एक समस्या होती थी, यहाँ पर ज़मीन स्थल मार्ग था, फिर यहाँ से सामान यहाँ, फिर लाल सागर में, फिर यहाँ पहुँचते थे, दो चार तीन बार ज़मीन, फिर ऐसे ऐसे करके तब पहुँचते थे। अब यहाँ से जब व्यापार शुरू हुआ तो उनके लिए और आसान हो गया। तो अन्य यूरोपीय देश जैसे ब्रिटेन, हॉलैंड, स्वीडन, फ्रांस, ये सब भी अपना व्यापार करने की होड़ लग गई। तो अब देखिए कैसे, किस प्रकार यूरोपीय कंपनियां भारत में आईं। अब देखिए भारत में यूरोपीय कंपनियों का आगमन।
तो यहाँ पहले देखिए कंपनी और स्थापना। पुर्तगाली ईस्ट इंडिया कंपनी चौदह सौ अंठानवे पुर्तगाल, अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी सोलह सौ Britain, Dutch East India company सोलह सौ दो, डच हालैंड, हालैंडवासी या नया नाम नीदरलैंड है, डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी 1616, डेनिश डेनमार्क की कंपनी, फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी फ्रांस की, जिसकी स्थापना सोलह में हुई, Swedish East India company Sweden, इस कंपनी की स्थापना 1731 में हुई। ये सब व्यापार करने के लिए भारत से और एक इन कंपनियों की स्थापना की। अब ये तो है, इनसे भी प्रश्न आ सकते हैं किस क्रम में चार आ गया तो किस क्रम में है, तो इससे भी दो तीन प्रश्न बन सकते हैं। लेकिन एक कन्फ्यूजन यहाँ पर हो रहा है कि आगमन के बारे में, ये तो स्थापना हुई, आगमन में थोड़ा सा व्यतिक्रम है, पुर्तगालियों का सही है, लेकिन डच अब देखिए अंग्रेजों तीसरे पर है और डच क्या है, दूसरे पर है, और यहाँ डच तीसरे पर है। तो कंपनी की स्थापना 1602 में हुई थी, लेकिन डचों का आगमन पंद्रह सौ छियानवे में ही हो चुका था। तो हमें इन्हीं चारों को पढ़ना है और इन्हीं में से प्रश्न पूछे जाते हैं। स्वीडिश और डेनिश से कंपटीशन में कोई प्रश्न अक्सर आता नहीं, केवल यही आता है, क्रम लगाने के लिए आता है। तो आप देखिए, इसमें से मैं इस वीडियो में पुर्तगालियों का आगमन और डचों का आगमन पढ़ाऊंगा। अगले वीडियो में मेरा रहेगा अंग्रेजों का आगमन और फ्रांसीसियों का आगमन। तो देखिए पुर्तगालियों का आगमन। प्रथम पुर्तगाली वास्को डी गामा सत्रह मई चौदह सौ अंठानवे को भारत के पश्चिमी तट पर स्थित कालीकट केरल बंदरगाह पर पहुंचा। यानी प्रथम पुर्तगाली कौन था? वास्को डी गामा। सत्रह मई चौदह सौ अंठानवे को भारत के पश्चिमी तट पर स्थित कालीकट, जो केरल में पड़ता है, पहुंचा। ये भी प्रश्न बन सकता है। इस प्रकार भारत एवं यूरोप के बीच समुद्री मार्ग की खोज हुई। हिंदू शासक जमोरिन से, हिंदू शासक जमोरिन से उसने मसालों तथा कुछ जड़ी बूटियों के व्यापार की अनुमति, यानी अनुमति प्राप्त कर ली, किंतु अरब के व्यापारियों ने इसका विरोध किया, मसालों और कुछ जड़ी बूटियों का। लेकिन अरब के जो व्यापारी थे उन्होंने इसका क्या किया, विरोध किया। तो यहाँ से भी प्रश्न आ सकता है कि किसने विरोध किया और वह शासक कौन था, तो जमोरिन था। और कालीकट कहाँ पड़ता है, केरल।
तो ये है। अब है इस प्रकार जो मसाला और जड़ी बूटी उसने यूरोप में ले जाकर बेचा, यानी वास्को डी गामा ने जो मसाला और जड़ी बूटी ले जाकर यूरोप में बेचा, तो उसकी यात्रा पर जो व्यय हुआ था सबको निकाल करके उससे साठ गुना अधिक लाभ हुआ। जितना उसका खर्च हुआ था उससे वो साठ गुना लाभ कमाया। इसी लालच में अन्य यूरोपीय कंपनियां भी भारत की ओर प्रस्थान करने का विचार करने लगी। तो ये भी आ सकता है कितने गुना, तो आप लिख सकते हैं। अब है कि वास्को डी गामा दूसरी बार भारत कब आया? तो वास्को डी गामा 1502 में दूसरी बार भारत की यात्रा की और फिर तीसरी यात्रा उसकी हुई 1524 में। लेकिन वह जो पुर्तगाली बस्तियां थी उसका गवर्नर बनकर आया था। पहले दूसरे में तो व्यापार करने आया था, लेकिन 1524 में उसने क्या करने आया था, यहाँ जो पुर्तगाली बस्तियां थी, पुर्तगाली कोठियाँ, कारखाने, फैक्ट्रियाँ थी, उसका वो गवर्नर बनकर आया। अब आगे देखिए, 1500 में दूसरा पुर्तगाली अल्ब्रेज काब्राल भारत आया। क्या नाम है? दूसरा पुर्तगाली 1500 में, लेकिन वह असफल था। जितना सफल वास्को डी गामा था उतना सफल वो नहीं था। अब इसी क्रम में पुर्तगालियों ने 1503 में कोचीन में पहली कोठी, कोठी का अर्थ होता है कारखाना भी कहते हैं, दुर्ग भी कहते हैं, तो ये पहली कोठी 1503 में और 1505 में कुन्नूर, 1505 में कुन्नूर में बनाई। अब ये कोठी क्या होती है? जहाँ से व्यापार करने में आसानी हो, सामान को इकट्ठा किया जाता है और जहाज़ों की देख रेख और व्यापार पर एकाधिकार करने का, तो दुर्ग बनाते थे, उसको सामानों को इकट्ठा करते थे, लाते थे और जो अपनी उसकी सुरक्षा करते थे। अब अगला प्रश्न, 1505 में फ्रांसिस, फ्रांसिस्को डी अल्मीडा तो ये हो सकता है प्रथम पुर्तगाली गवर्नर जनरल बनकर, पुर्तगाली गवर्नर बनकर कौन आया भारत में? तो वास Francisco de Almeida, Francisco de Almeida प्रथम पुर्तगाली गवर्नर बनकर भारत आया। वो कब आया? 1505 में। इसने भारत में ब्लू वाटर पॉलिसी अपनाया। अब ये ब्लू वाटर पॉलिसी क्या है, इस पर चर्चा। ये भी प्रश्न में आ सकता है कॉम्पिटिटिव exams में कि ब्लू वाटर पॉलिसी किस फ्रांसीसी गवर्नर ने बनाया था, तो आप लिख सकते हैं फ्रांसिस्को डी अल्मीडा। इसका अर्थ होता है कि अरब सागर और हिंद महासागर में पुर्तगालियों का जो सामुद्रिक व्यापार था उसको सुरक्षित करना, उसको सुरक्षित करना, यही इसका अर्थ है। हिंद महासागर और अरब सागर में पुर्तगालियों को जो जहाजी बेड़ा था उसको मजबूत किया और जिससे कि पुर्तगाल की प्रभुता इस व्यापार पर हो सके, मसालों के व्यापार पर। अब आगे है 1509 में Alfonso de Albuquerque, Alfonso de Albuquerque दूसरा गवर्नर, वायसराय भी कहते हैं, बनकर भारत आया। ये दूसरा गवर्नर था। इसने बीजापुर के शासक यूसुफ आदिल शाह, बहुत महत्वपूर्ण एक प्रश्न बन सकता, दो प्रश्न। इसने बीजापुर के शासक, किस शासक से? यूसुफ आदिल शाह से 1510 में गोवा जीत लिया, यानी छीन लिया, गोवा को छीन लिया। तो एक प्रश्न यहाँ से भी आ सकता है, किस शासक से छीना था? यूसुफ आदिल शाह से। कहाँ का शासक था? बीजापुर का था। किस सन में? 1510 में। तो ये सब प्रश्न बन सकते हैं। इसने पुर्तगालियों की आबादी बढ़ाने के उद्देश्य से भारतीय महिलाओं से विवाह के लिए प्रेरित किया। इन्होंने पुर्तगालियों की आबादी बढ़ाने के लिए जो पुर्तगाली पुरुष थे उनसे कहा कि जो भारतीय महिलाएं उनसे विवाह करिए जिससे पुर्तगालियों की आबादी बढ़ सके। ये भी प्रश्न बन सकता है। अल्बुकर्क ने 1511 में दक्षिण पूर्व एशिया प्रमुख व्यापारिक केंद्र मलक्का, मलक्का पर क्या कर लिया? अधिकार कर लिया। और 1515 में फारस की खाड़ी में स्थित हरमुज पर अधिकार कर लिया। यानी अल्बुकर्क ने 1511 में मलक्का पर और 1515 में हरमुज जो फारस की खाड़ी में स्थित था, ये व्यापारिक केंद्र थे, इन पर उसने अधिकार कर लिया। अब इन्हीं सब कारणों से अल्बुकर्क को भारत में पुर्तगाली शक्ति का वास्तविक संस्थापक कहा जाता है। तो एक प्रश्न आ सकता है या आता है कि भारत में पुर्तगाल, पुर्तगाली शक्ति का वास्तविक संस्थापक किसे कहा जाता है, तो वो कौन था? अल्बुकर्क था। अब है आगे देखिए, 1530 में गोवा पुर्तगाली बस्तियों की राजधानी, यानी 1530 में गोवा जो है पुर्तगाली बस्तियों की राजधानी बनाई गई। और गवर्नर उस समय कौन था? Nino da Cunha, Nino da Cunha था। कुन्हा ने 1534 में वेसिन एवं 1535 में दीव पर अधिकार कर लिया। ये खंबात की खाड़ी में गुजरात के समीप है, तो इस पर अधिकार कर लिया और 1534 में वेसिन पर अधिकार कर लिया। कुन्हा ने ही सेंथोम जो मद्रास के निकट है और हुगली बंगाल में कोठियाँ बनाई थी। यानी कुन्हा यानी मद्रास में और हुगली बंगाल में, कलकत्ता में कोठियाँ बनाई थी। 1560 में मार्टिन अल्फांसो डिसूजा ये गवर्नर बनाया गया और उसके साथ संत जेवियर जो ईसाई धर्म प्रचारक थे भारत आए। संत जेवियर क्या है? भारत आए। उन्होंने स्थानीय निवासियों को प्रलोभन के द्वारा ईसाई बनाने के लिए को प्रेरित किया। तो धर्म प्रचारक के रूप में संत जेवियर किसके साथ आए थे? मार्टिन अल्फांसो डिसूजा के साथ। वो कब? तो ये प्रश्न भी बन सकते हैं। अब इन लोगों ने अरब सागर में जहाज़ों के प्रवेश पर कार्टज सुरक्षा कर लगाया। यानी कार्टज क्या है? एक प्रकार से यदि आप व्यापार करते हैं तो जहाज़ों पर, आपके जहाज़ों की सुरक्षा करना पुर्तगालियों का अधिकार था और उसके एवज में वो क्या करते थे? कर चुंगी लेते थे। यही नहीं, मुगलों के व्यापारिक जहाज़ों का भी मुगलों को भी व्यापारिक जहाज़ों पर काटर देना पड़ता था। सोच लीजिए, मुगल उत्तर भारत में अकबर महान था, लेकिन फिर भी इन लोगों को भी व्यापारिक जहाज़ों पर काटर देना पड़ता था, क्योंकि इनका जो सामुद्रिक बेड़ा था उतना मजबूत नहीं था और वहाँ लुटेरे भी समुद्र में रहते थे। तो पुर्तगाली जब उनकी सुरक्षा करते थे तो कार्टस के रूप में सुरक्षा कर लेते थे। कार्टज एक प्रकार का परमिट भी था उनका।
भारत में पहली प्रिंटिंग प्रेस लगाने का श्रेय भी पुर्तगालियों को जाता है, जो पंद्रह सौ छप्पन में लगाया गया था गोवा में। तंबाकू की खेती का श्रेय भी इन्हीं को जाता है। तंबाकू भारत में तंबाकू की खेती का श्रेय भी पुर्तगालियों को जाता है। पुर्तगाली भारत में सबसे पहले आए, लेकिन वो उन्नीस सौ इकसठ में भारत से विदा हुए। वो उन्नीस सौ इकसठ में ही भारत से विदा हुए, अंत में सबसे। तो ये है पुर्तगालियों का, पुर्तगाली कंपनी का इतिहास। तो इससे तमाम प्रश्न बन सकते हैं, आप सभी प्रश्नों को आसानी से हल कर सकते हैं, देख सकते हैं। डचों का आगमन। कार्नेलिस ड हस्तमान भारत आने वाला प्रथम डच व्यक्ति था, जो पंद्रह सौ छियानवे में भारत आया। यद्यपि डच ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना सोलह सौ दो में हुई थी, उसके पहले ही कार्नेलिस द हस्तमान भारत आने वाला प्रथम डच व्यक्ति था। डचों ने प्रथम कोठी मछलीपट्टनम, जो भारत के पूर्वी तट पर स्थित है, विशाखापट्टनम से और दक्षिण साइड में स्थापित की, वो भी सोलह सौ पाँच में। अन्य कोठियाँ, कारखाने, पुलीकट, ये भी पूर्वी तट पर है, सूरत पश्चिमी तट, चिंसुरा और कोचीन, चिंसुरा बंगाल में, कोचीन केरल में थी। डचों ने गोवा और मलक्का की नाकेबंदी कर, जब डच आए तो पुर्तगालियों के व्यापारिक एकाधिकार को चुनौती दी। डचों ने पुर्तगालियों के व्यापारिक एकाधिकार को चुनौती दी और गोवा और मलक्का की नाकेबंदी कर पुर्तगाली व्यापार को सीमित किया। यानी पुर्तगाली व्यापार को केवल मालाबार तट पर तक ही सीमित किया। और सोलह सौ अट्ठावन में श्रीलंका से डचों ने पुर्तगालियों को बाहर किया। सोलह सौ अट्ठावन में श्रीलंका से डचों को पुर्तगालियों ने क्या कर दिया, बाहर का रास्ता दिखा दिया। तो ये भी प्रश्न आते हैं। और सोलह सौ बत्तीस में हुगली से, जो बंगाल में पड़ता, पुर्तगालियों को बाहर का रास्ता दिखा दिया। सोलह सौ बत्तीस में यहाँ से भी खदेड़ डाला, उन्हें केवल दीव, दमन और गोवा तक ही सीमित रखा, पश्चिमी तट तक। अब हुआ क्या, भारतीय व्यापार में डचों की अंग्रेजों से प्रतिस्पर्धा होने लगी। अब पुर्तगाली तो कमज़ोर पड़े, लेकिन डचों का अंग्रेजों से कंपटीशन होने लगा व्यापार में भारत के।
अब अंत में हुआ क्या, सत्रह सौ उनसठ में वेदरा के युद्ध में, जो कि बंगाल में पड़ता है, युद्ध में डच अंग्रेजों को बुरी तरह पराजित किए। अंग्रेजों से, डच अंग्रेजों से बुरी तरह पराजित हुए और भारत से व्यापार लगभग, इस प्रकार उनका भारत से व्यापार लगभग बंद हो गया। और इस अंग्रेजी सेना का नेतृत्व क्लाइव कर रहा था। इस अंग्रेजी सेना का नेतृत्व कौन कर रहा था? क्लाइव कर रहा था। ये भी प्रश्न आते हैं कि वेदरा के युद्ध में डचों को किसके नेतृत्व में हराया गया था? क्लाइव के नेतृत्व में, याद रखिए। मसाला द्वीपों, इसका हारने का कारण क्या था डचों को? मसाला द्वीपों जावा, सुमात्रा, इंडोनेशिया पर अधिक ध्यान देने के कारण ही उनकी हार हुई, क्योंकि वास्तव में वो सबसे ज़्यादा ध्यान जावा, सुमात्रा, इंडोनेशिया पर ही कर रहे थे। और वे भारत से पुर्तगाली तो अधिकतर मसाले का व्यापार करते थे, अन्न का भी व्यापार करते थे, लेकिन डच लोग यहाँ से जो कपड़े, नील आदि का ज़्यादा व्यापार करते थे और इन जावा सुमात्रा से मसालों का व्यापार करते थे। यदि वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर, चैनल सब्सक्राइब नहीं किए तो कर दीजिए। नमस्कार।